Hello students, welcome to my YouTube channel accounting safari. आज हम लेके आए एक ऐसे टॉपिक को जिसको हम सीखेंगे एक बार, लेकिन इसका यूज हमें बहुत सारे चैप्टर्स में मिलेगा। यानी आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपने आज ये वीडियो का जो कंटेंट है उसको सीख लिया तो आपको पार्टनरशिप के बहुत चैप्टर्स में ये काम आने वाला है। मैं इस टॉपिक के बारे में बताऊं उससे पहले मैं आपको बता दूं, हम पढ़ रहे हैं इस समय admissionofapartner और admissionofapartner के हमने बहुत सारे कंटेंट्स को कवर कर लिया। जैसे कि हम लोगों ने सीख लिया कि कैसे न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालते हैं, हमने सीखा कि गुडविल का वैल्यूएशन कैसा होता है, और लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया कि एडमिशन के समय जितने भी रिजर्व्स या एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट दिए होते हैं उससे हम कैसे डील करते हैं। आपने ये वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो मैं बोलूँगा जाइए और ज़रूर देखिए, जिससे कि आपको आज की वीडियो में और इंटरेस्ट आएगा एडमिशन को लेकर। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Revaluation Account. जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, Revaluation Account ये एक ऐसा अकाउंट है ये जो आपको पार्टनरशिप के सभी कंटेंट्स में काम आने वाला है। ये अकाउंट मैं आपको बताना सिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं बताऊंगा कि ये बनता क्यों है। स्टूडेंट बड़ा हमेशा ध्यान रखना, आप कुछ भी सीखते हो, केवल ट्वेल्थ की बात नहीं कर रहा, पूरी लाइफ में आप कुछ भी सीखते हो पढ़ाई के रिलेटेड, आपको ये जानना जरूरी है कि वो क्यों हो रहा है। जब आप उसका क्यों सीख लेते हो ना, तो आपको कंटेंट और अच्छी तरह समझ आता है। ठीक है, तो Revaluation Account क्यों बनाते हैं, आइए जरा देखते हैं। अभी तक हम जानते हैं कि एडमिशन का मतलब होता है कि जब कोई एक नया partner या एक से ज़्यादा भी नया partner फर्म के अंदर आता है। जब एक नया partner आता है, मैं एग्जांपल लेता हूं कि हमारे दो पार्टनर्स पहले से ही काम कर रहे हैं, ए और बी। ठीक है, बहुत बढ़िया इनकी ज़िंदगी चल रही है और ये अपने बिजनेस को चला रहे हैं। ठीक, और जब ये बिजनेस को चला रहे हैं तो इनका रेशियो है, सपोज कीजिए इनका रेशियो है फाइव रेशियो थ्री। ठीक, अब आपको जानते हो कि एडमिशन होता क्यों है कि इनको पैसे की जरूरत पड़ी होगी या कोई और रीजन हो सकता है कि इन्होंने कहा चलो एक और partner को हम लोग एडमिट कर लेते हैं। जब इनका बिजनेस बहुत नॉर्मली चल रहा था तो उन्होंने आगे जाके क्या किया, इस पॉइंट पे मान लेते हैं उन्होंने फर्म का रिकॉन्स्टिट्यूशन कर दिया, यानी फर्म में एक partner को और ऐड कर लिया। तो हमारे partner जो हैं अब ए और बी की जगह कौन हो गए, ए बी और सी हो गए, और रेशियो भी चेंज हो गया। जहां पहले फाइव थ्री था, हम मान के चलते हैं अब हो गया फाइव थ्री टू। यही तो एडमिशन है। जब ये चेंजेस हुए बेटा तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी लाइन आ गई, एक बहुत बड़ा बॉर्डर आ गया, और ये क्वेश्चन दो पार्ट्स में बढ़ गया, बॉर्डर से पहले और बॉर्डर के बाद में। बॉर्डर से पहले हमारा पुरानी फर्म मानी जाएगी, पुरानी डीड मानी जाएगी, और बॉर्डर के बाद हमारी नई डीड आ गई, एक नया रेशियो आ गया। ये केवल एक लाइन नहीं है बेटा, इससे बहुत सारे चेंजेस आए। जैसे मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि एडमिशन के समय हमारे पास जितने भी प्रॉफिट हैं, या जितने भी रिजर्व्स हैं, ये प्रॉफिट और रिजर्व्स क्या हम सी को भी देंगे? नया partner आ रहा है, सी को देंगे? सर सी को बिल्कुल नहीं देंगे, because सी तो आज आया है और ये प्रॉफिट और रिजर्व जो हमारे हैं ये किसने बनाए थे? ए और बी ने बनाए थे, तो ये ए और बी को मिलेंगे, सी को नहीं मिलेंगे। ठीक, ऐसे ही अगर हम बात करें लॉस की, कोई भी लॉस अगर हमें होगा एडमिशन के समय तो ये लॉस भी सी नहीं लेगा, तो ये पुरानी फर्म में ही डिस्ट्रीब्यूट होंगे। ये बात मैं आपको बता चुका हूँ कि कोई भी प्रॉफिट और लॉस अगर होता है तो वो ए और बी ही बियर करेंगे, सी को हम नहीं देंगे। भाई क्यों दें? कोई प्रॉफिट हुआ है, आपका प्रॉफिट हमारे पास ऑलरेडी रखा हुआ है, कब? जब फर्म का रिकॉन्स्टिट्यूशन हुआ है पार्टनरशिप का या नया partner आया है, तो ए और बी बोलेंगे उस प्रॉफिट को हम सी को क्यों देंगे भाई, आपस में बांटेंगे। ये प्रॉफिट और लॉस तो आपको दिख रहे थे बेटा, मगर कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो हमें फायदा तो हुआ लेकिन वो हमें दिख नहीं रहा है, हिडन नहीं है, मैं ये नहीं कह रहा वो हिडन है, लेकिन वो हमें सामने नहीं है, ऐसा बोल सकते हैं। कैसे? मैं एक एग्जाम्पल लेके चलता हूं कि जब ये बिजनेस शुरू हुआ था उस समय सपोज करो फर्म के पास एक ऑफिस था या एक बिल्डिंग थी, ठीक है, और इस बिल्डिंग की कॉस्ट थी एक लाख रुपए। एक लाख रुपए की हमने एक बिल्डिंग ले रखी थी, हमारे पास एक बिल्डिंग थी। जिस समय फर्म नया partner आया, यानी जब एडमिशन हुआ, मैं बोल सकता हूं एडमिशन के समय इस बिल्डिंग की वैल्यू बढ़ के हो गई थी एक लाख पचास हजार, ठीक है। और बिजनेस तो आगे भी बढ़ता रहा, नए partner के बाद भी बढ़ता रहा। और मान लीजिए आगे जाके इस बिल्डिंग की वैल्यू हो जाती है एक लाख अस्सी हजार, ठीक। अब दो मिनट के लिए आप इसको भूल जाओ, दो मिनट भूल जाते हैं। जब हुआ हमारी बिल्डिंग एक लाख से एक लाख अस्सी हजार हो गई है, और अब हमने क्या किया, हमने अपने एसेट्स को रिवैल्यूआइज किया, उसकी मार्केट वैल्यू देखी, भाई ये तो बुक वैल्यू थी, हमने उस दिन लिख दी थी, आज की तारीख में मार्केट वैल्यू इस तारीख को कितनी है, एक लाख अस्सी हजार है। तो सी बोला भाई देखो हमारी बिल्डिंग में अस्सी हजार का इंक्रीज हो गया, यानी हमें एक गेन हो गया, सीधी बात है। तो सी बोला ऐसा है अस्सी हजार का गेन हो गया है, इस गेन को फटाफट से बांट लो, कौन से रेशियो में बांट लो, फाइव थ्री टू में बांट लो फटाफट से, और मुझे मेरा हिस्सा दे दो, सोलह हजार में मेरे पास आ रहे हैं, मुझको दे दो। तो क्या बेटा इस अस्सी हजार पे सी का कोई हक था? बिल्कुल नहीं था, because जो हमारी बिल्डिंग इंक्रीज हुई है वो सी के आने के बाद केवल तीस हजार इंक्रीज हुई है। तो इस तीस हजार पे बेशक सी का हक था। सी को हम बोल सकते थे भाई देख तू जिस दिन आया था बिल्डिंग डेढ़ लाख की थी और आज बिल्डिंग एक अस्सी की है, तो तीस हजार के में तेरा हक है, लेकिन अस्सी हजार में तेरा हक नहीं है। मगर ये गलती हमसे क्यों हुई पता है? Because हमने इस समय इग्नोर कर दिया।
यानी कि जब partner का एडमिशन होना चाहिए था या जब भी कोई रिकॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए था, हमें अपनी बिल्डिंग को रीवैल्यूआइज करना चाहिए था। अगर हम इसी दिन अपनी बिल्डिंग को रीवैल्यूआइज करते तो हमें मालूम पड़ता कि हमारा प्रॉफिट कितना है, पचास हज़ार, और ये पचास हज़ार प्रॉफिट ए और बी आपस में बांट लेते, ए और बी इसको आपस में बांट लेते। कौन से रेशो में बांट लेते? फाइव थ्री में। तो क्या हम इस प्रॉफिट को ए और बी के अलावा सी को देते? नहीं देते, because ये प्रॉफिट हमें कब हुआ है, गेन हमें कब हुआ है, ए और बी के समय हुआ है, ना कि सी के समय। बस अब हमें ये गलती आगे नहीं करनी है, यानी कि जब भी कोई partner आएगा हम अपने एसेट्स को और लायबिलिटीज़ को दोबारा से रीवैल्यूआइज या रीअसेस करेंगे, जिससे उस समय जो भी हमें प्रॉफिट हुआ यही आपस में बांट लें, वो प्रॉफिट सी तक ना जाए। बात समझ आई ना? मैं एग्जांपल फिर से ले लेता हूँ अगर आपको मेरी बात समझ नहीं आई। हमने कहा हमने इन्वेस्टमेंट है, एक बात समझते हैं। हमने दोबारा से हमारे इन्वेस्टमेंट है, इन्वेस्टमेंट थे पाँच लाख के, और जिस दिन हमारा एडमिशन हुआ है उस दिन ये इन्वेस्टमेंट बढ़ के हो चुके थे एट लाख। तो हम क्या करेंगे, हम फटाफट से इन इन्वेस्टमेंट की जो भी इंक्रीज हुए हैं, जितना भी हमें गेन हुआ है, कितने का, तीन लाख का, ये तीन लाख रुपए पार्टनर्स आपस में बांट लेंगे, हम सी को इसमें से एक रुपया भी नहीं देंगे। तो ये तो कॉन्सेप्ट था रीवैल्यूएशन का। या मैं बताऊं, इस सबको करने के लिए हमें एक अकाउंट बनाना पड़ेगा, उसका नाम है Revaluation Account. तो कॉन्सेप्ट समझ आया कि जब भी कोई नया partner एडमिट होगा उस समय हमारे एसेट्स और लायबिलिटीज़ की मार्केट वैल्यू देखी जाएगी और हम ये देखेंगे हमें कहाँ गेन हो रहा है और कहाँ लॉस हो रहा है, और उस गेन या उस लॉस को हम वहीं पर आपस में बांट लेंगे, because हम नहीं चाहते कि वो आगे सी पे जाए, because वो सी का है ही नहीं। हाँ, अब जब नई फर्म शुरू होगी उस समय जो भी फायदा होगा वो सी को दिया जाएगा। तो बात क्लियर है, हम Revaluation Account क्यों बनाते हैं, कब बनाते हैं? At the time of admission इस चैप्टर की बात करूं मैं, ये रिटायरमेंट में भी आएगा, ये डेथ में भी आएगा, ये change in profit sharing ratio में भी आता है बेटा। अब हम देखते हैं कि हम Revaluation Account बनाते कैसे हैं। मैं आपको बता दूं, आप कोई भी अकाउंट अगर आप सीखते हैं बनाना, उससे पहले अगर आप उसकी journal entries को समझ लेते हैं ना, तो आपको ये मालूम पड़ जाता है कि वो अकाउंट बना कैसे है। तो पहले हम बात करेंगे जर्नल एंट्री की, because exam में कई बार आपसे एंट्रीज भी पूछी जाती है। ठीक, तो हम जब रीवैल्यूएशन की बात करेंगे तो हम इतना समझ गए हैं कि हम अपने एसेट्स और लायबिलिटीज को एडमिशन के समय उनकी बुक वैल्यू से कंपेयर करेंगे कि वो बड़े हैं या कम हुए हैं, और तीसरा या वो बिल्कुल चेंज नहीं हुए हैं। तीन ही इफेक्ट पड़ सकते हैं हमारे पास। चलो हम बारी बारी बात करते हैं। पहले हम बात करते हैं एसेट्स की। ठीक, अगर हमारे एसेट्स बढ़ते हैं तो हम Revaluation Account में क्या एंट्री करेंगे, तो हम बोल सकते हैं यहाँ पर हम लिख सकते हैं इंक्रीज इन एसेट्स।
देखिए, जब हमारे एसेट्स इंक्रीज होंगे तो क्या होगा? अगर मैं बात करूं Revaluation Account की तो वन मार्क्स के लिए एक क्वेश्चन है बेटा, नोट कर लो कि Revaluation Account का जो नेचर है वो है नॉमिनल। आपको याद होगा आपने लाइव में पढ़ा था कि जितने भी हमारे गेन, जितने भी हमारे लॉसेस होते हैं उसके लिए हम लोग जो अकाउंट बनाते हैं वो नॉमिनल अकाउंट बनाते हैं। तो कभी आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए कि Revaluation का नेचर क्या है तो वो है नॉमिनल। और नॉमिनल अकाउंट का एक रूल था, अगर आपको याद होना चाहिए, पहली बात तो नहीं है तो फिर सुन लीजिए। वो रूल था कि जब भी कोई प्रॉफिट होता है तो वो क्रेडिट में आता है, याद है आपको, और जब भी कोई लॉस होता है तो वो डेबिट में आता है। याद है? याद आ गया ना आपको? लॉसेस जितने भी हमारे हैं वो डेबिट, और जितने भी हमारे रेवेन्यू और गेन थे वो क्रेडिट। अब ये बताओ, जब एसेट्स बढ़ेंगे या एसेट्स की वैल्यू बढ़ेगी तो हमें फायदा है कि नुकसान है? सर गेन है, एसेट्स बढ़ रहे हैं, गेन है। तो जब हमारे एसेट्स बढ़ेंगे तो ये हमारा गेन है, तो Revaluation Account क्रेडिट आएगा। ये सिंपल सी ट्रिक है बेटा एंट्री को याद करने की। तो हम एंट्री करेंगे assets account debit to revaluation account. हम क्या एंट्री करेंगे? Assets account debit to revaluation account. और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात याद रखना, यहां पर हम एसेट्स की ना बुक वैल्यू लिखेंगे ना मार्केट वैल्यू लिखेंगे, हम वो वैल्यू लिखेंगे जो चेंज हुई है। जैसे कि कोई एसेट्स मान लो एक लाख का था, अब वो हो गया एक लाख बीस हजार का, तो कितना इंक्रीज हो रहा है सर? बीस हजार, तो बीस हजार की वैल्यू से लिखा जाएगा और नरेशन बीइंग एसेट्स रीवैल्यूआइज्ड, सिंपल। वहीं पे अगर मैं बात करूं, अगर हमारे एसेट्स डिक्रीज होते हैं, यानी कि डिक्रीज इन एसेट्स, सर हमारे एसेट्स की वैल्यू अगर कम होगी तो हमें नुकसान होगा, और नॉमिनल अकाउंट बोलता है कि आपको जब भी नुकसान होगा Revaluation हमेशा डेबिट होगा। सिंपल है ना। तो आप यहाँ पे क्या एंट्री पास करेंगे? आप एंट्री पास करेंगे revaluation account debit to assets account. क्या एंट्री पास करेंगे? Revaluation account debit to assets account, उसी वैल्यू से जितनी वैल्यू कम हुई है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, ना बुक वैल्यू यानी कि ना तो बैलेंस शीट वाली वैल्यू, ना मार्केट वैल्यू जो आपको दे रखी होगी, कौन सी वैल्यू, जिस वैल्यू से वो कम हुआ। Same narration being assets revaluatised. अब बात करते हैं लायबिलिटीज की। अगर मैं लायबिलिटीज की बात करूं तो अगर मेरी लायबिलिटी इंक्रीज हो रही है, फिर लिखता हूं इंक्रीज इन लायबिलिटीज, अगर मेरी लायबिलिटीज इंक्रीज हो रही है तो ये तो मेरा नुकसान हो गया बेटा, है ना। जहां मुझे पहले दस हज़ार रुपये देने थे, अब मुझे पंद्रह हज़ार रुपये देने हैं, तो कहीं ना कहीं मेरे पे बोझ बढ़ रहा है, मेरा नुकसान हो रहा है। और नॉर्मल अकाउंट क्या बोलता है, जब भी नुकसान होगा तो डेबिट साइड में आना चाहिए। तो यहाँ पर हम Revaluation को डेबिट करेंगे, एंट्री करेंगे Account debit to liabilities, हमारी जो भी लाइबिलिटीज है हम उसको लिख देंगे। और फिर रिपीट कर रहा हूं, कौन सी वैल्यू से, जितनी वो इंक्रीज हुई है, और नरेशन सेम हो जाएगी, बीइंग रीअसेसमेंट ऑफ लाइबिलिटीज, आप लिख सकते हैं इसको। नेक्स्ट, अगर हमारी लाइबिलिटी की वैल्यू कम होती है, यानी कि डिक्रीज इन लाइबिलिटीज, तो लाइबिलिटी कम होना तो बड़ा हमारा फायदा है, और फायदे में रीवैल्यूएशन कहाँ आता है, क्रेडिट साइड में, तो आप एंट्री पास कर दोगे liabilities is account debit to revaluation account, liabilities account debit to revaluation account, simple entry pass कर देंगे, वही नरेशन पास हो जाएगी। तो ये सिंपल सी चार एंट्री है बेटा, हम इसे कंबाइन भी कर सकते हैं, ध्यान रखना, मतलब कंबाइन अलग अलग होंगी। एक क्वेश्चन में मान लो तीन एसेट्स की वैल्यू बढ़ रही है तो हम उसको एक साथ कर सकते हैं, वो चलो मैं आपको क्वेश्चन में बताऊंगा। बात समझ आ रही है? चार एंट्री, एसेट्स बढ़ रहे हैं सर, फायदा हो रहा है, फायदा है तो रीवैल्यूएशन क्रेडिट में आएगा, एसेट्स टू रीवैल्यूएशन। सर नुकसान हो रहा है, एसेट्स कम हो रहे हैं, नुकसान है तो revaluation debit to assets. Liability बढ़ रही है सर, लायबिलिटी बढ़ना फिर से क्या है, नुकसान है, नुकसान में रीवैल्यूएशन डेबिट, तो revaluation account debit to liabilities, और लायबिलिटी कम हो रही है तो सर हमें फायदा हो रहा है, वो फायदा हो रहा है तो सर रीवैल्यूएशन क्रेडिट आएगा, तो liabilities account debit to revaluation account. ये तो हुई एंट्रीज की बात। अब Account कैसे बनाते हैं, अगर आपने एंट्री समझ ली है तो Account आपके लिए बहुत आसान है बेटा। हम इसे Account को कैसे बनाएंगे, मैं आपके लिए बनाता हूं। हम लिखेंगे Revaluation account, सेम बेटा दो साइड होंगी, पर्टिकुलर अमाउंट आप लिख ही लेंगे, पर्टिकुलर अमाउंट हमारा बेसिक सा एक फॉर्मेट है। अब देखो एसेट्स बढ़ रहे हैं, रीवैल्यूएशन कहाँ आ रहा है, क्रेडिट, तो सर रीवैल्यूएशन क्रेडिट आ रहा है किस नाम से, बाय एसेट्स, यानी कि जब भी एसेट्स बढ़ेंगे वो कहाँ आएगा सर, क्रेडिट साइड में आएगा। देखो मैं तो बस क्या कर रहा हूँ, एंट्री को कवर कर रहा हूँ। लॉस हो रहा है sir, revaluation account debit, sir debit में आ रहा है, किस नाम से, एसेट्स के नाम से, तो टू एसेट्स, यानी कि जब भी एसेट्स की वैल्यू कम होगी वो हमारा नुकसान है, डेबिट में आएगा सर। लायबिलिटी की बात करूं तो लायबिलिटी अगर बढ़ रही है, नुकसान हो रहा है, अगेन रीवैल्यूएशन कहाँ आ रहा है सर, डेबिट में आ रहा है, रीवैल्यूएशन डेबिट में आएगा किस नाम से, टू लायबिलिटीज। ठीक है, लायबिलिटीज क्या हो रही है सर, इंक्रीज हो रही है, नुकसान हो रहा है, इसलिए डेबिट में आ रहा है। बात करूं लायबिलिटी कम हो रही है, फायदा है, रीवैल्यूएशन कहाँ आ रहा है सर, क्रेडिट में आ रहा है, तो क्रेडिट में आएगा किस नाम से सर, बाय लाइबिलिटीज, और हमारी लाइबिलिटीज की वैल्यू क्या हो रही है सर? कम हो रही है, नुकसान हो रहा है। कौन सी वैल्यू से? जितना डिफरेंस आया उस वैल्यू से, या जो चेंज हुआ उस वैल्यू से। बस ये हो गया Revaluation Account बेटा। मैं कुछ एक और टर्म्स बता रहा हूं आपको जो आपको एग्जाम में आती है और आप कंफ्यूज हो जाते हो। बेस तो यही है बेटा, इसके अलावा Revaluation में कुछ है ही नहीं, कुछ भी नहीं है। मगर कभी कभी कुछ वर्ड्स ऐसे आएंगे जो आपको कंफ्यूज करेंगे। जैसे मैं आपको बताऊं अनरिकॉर्डेड, जब भी आपको एग्जाम में दे रखा है या क्वेश्चन में दे रखा है अनरिकॉर्डेड, तो अनरिकॉर्डेड का मतलब वो चीज पहले है ही नहीं, मतलब है तो सही मगर बुक्स में नहीं लिखी है। बुक्स का मतलब बैलेंस शीट में नहीं लिखी है। अब बताओ, अगर मुझे अनरिकॉर्डेड एसेट्स दे रखे हैं, यानी एक एसेट से सपोज करो, एक सिंपल सा हम एक स्टॉक की बात करते हैं, कुछ ऐसा स्टॉक था जो हम लिख ही नहीं पाए थे पांच हजार रुपए का, और क्वेश्चन में नीचे लिखा हुआ है अनरिकॉर्डेड स्टॉक पांच हजार, तो ये हमारा फायदा है कि नुकसान है? सर डेफिनेटली फायदा है। कोई चीज पहले थी, कोई एसेट्स पहले कुछ था ही नहीं, अब हमें पांच हजार के एसेट नए आ रहे हैं, मतलब हमें अब मालूम पड़ रहे हैं, तो हमारे एसेट्स क्या हो रहे हैं, इंक्रीज हो रहे हैं ना। तो जब भी आपको अनरिकॉर्डेड एसेट्स दे रखे हों तो वो हमेशा हमारा फायदा है, because हमारे एसेट्स बढ़ रहे हैं, पहले थे नहीं अब आ गए, तो इसलिए आप हमेशा यहां लिखेंगे अनरिकॉर्डेड एसेट्स। वहीं पे मैं बात करूं अनरिकॉर्डेड लायबिलिटीज की, तो सर वो तो नुकसान हो गया। एक ऐसी लायबिलिटी जो मैंने बुक्स में लिखी नहीं थी, मुझे बाद में मालूम पड़ गई, अब मुझे देनी पड़ेंगी, तो मेरे लिए क्या है, तो उल्टा एक्स्ट्रा खर्चा हो जाएगा। इसलिए अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी जब भी दे रखी हो तो वो हमारा नुकसान है, अनरिकॉर्डेड लायबिलिटीज। तो देखो आप एक समरी अगर हम मोटे मोटे तौर पे लें तो हर बच्चा जो होता है वो कॉन्सेप्ट को नहीं समझना चाहता, वो कहता है नहीं सर मुझे कॉन्सेप्ट से मतलब नहीं है, मुझको बता दो करना क्या है। तो हमेशा ध्यान रखना, अगर आपका नुकसान है तो डेबिट में आ रहा है और फायदा है तो क्रेडिट में आ रहा है। ये सिंपल सा Revaluation Account का टर्म है और ये एग्जाम में आपको हर चैप्टर में मिलेगा जब हाँ जहाँ रिकॉन्स्टिट्यूशन हो रहा है और आपको दो से ढाई नंबर एक क्वेश्चन देता है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है बेटा, इसको आप जरा सीरियसली कर लेंगे, ठीक। एक और वर्ड आता है हमारे सामने, वो है अंडर वैल्यूड और ओवर वैल्यूड। और बच्चों, मेरा एक्सपीरियंस है, बच्चे जो इसमें हैं वो अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं। देखो आप भी शायद हो जाओ, अगर मैं आपसे बोलूं कि अंडर वैल्यू एसेट्स हैं, अंडर वैल्यू एसेट्स हैं, फायदा है कि नुकसान, तो मैं जब भी बच्चों से पूछता हूँ जो पहली बार पढ़ रहे होते हैं, वो कहते हैं सर अंडर वैल्यू एसेट्स हैं, ये तो हमारा नुकसान हो गया, वैल्यू की एसेट्स, जो एसेट्स की वैल्यू है वो कम लिखी हुई है। लेकिन ऐसा नहीं है, अंडर वैल्यू एसेट्स हमारा फायदा है। कैसे फायदा है, मैं एग्जांपल लेके चलता हूँ। मेरे पास एक पुराना मोबाइल फोन है और मैं मान के चल रहा हूँ कि मोबाइल फोन जो है वो पाँच हज़ार का बिक जाएगा, मैं नॉर्मली बात कर रहा हूँ। तो मेरे दिमाग में एसेट्स, ये मेरे एसेट्स है, मेरा मोबाइल मान के चलता हूँ, बिजनेस नहीं ना कर रहा हूँ, फिर भी नॉर्मल लाइफ की बात कर रहा हूँ, तो मैंने उसकी वैल्यू कितनी मान रखी है, पाँच हज़ार रुपये मान रखी है, ठीक। जब मैं मार्केट में उसे बेचने गया हूँ तो मार्केट में दुकानदार ने देखा और बोला भैया ये तो आपका आठ हज़ार तक बिक जाएगा।
यानी उसकी मार्केट वैल्यू कितनी है? आठ हज़ार है। तो मैंने क्या मान रखा था उस एसेट्स को? अंडर वैल्यू मान रखा था, कम मान रखा था। अब बताओ ये मेरा फ़ायदा हुआ कि नुकसान हुआ? सर फ़ायदा हो गया तीन हज़ार रुपए का, बिल्कुल हो गया ना। यानी कि जब भी हमारे पास अंडर वैल्यू एसेट्स होंगे, इसका मतलब है हमने अपने एसेट्स की वैल्यू को कम मान रखा था, और कम मान रखा था इसका मतलब अब उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी, और बढ़ेगी तो क्या होगा? फायदा होगा, इंक्रीज हो रही है ना। इसलिए जब भी हम लोग बोलेंगे under value assets, under valued assets, तो आप हमेशा उसे क्रेडिट साइड ही लिखेंगे। और उसका उल्टा ओवर वैल्यू एसेट्स, सुनने में तो लग रहा है ओवर वैल्यूड का मतलब फायदा, लेकिन नहीं। कैसे? फॉर एग्जांपल लेता हूं, हमने कहा हमने हमारे पास सपोज करो एक फर्नीचर था जिसको मैंने अपनी बैलेंस शीट में मान रखा था पचास हजार रुपये का, यानी मेरे पास उसकी बुक वैल्यू थी पचास हजार। लेकिन जब हम मार्केट में गए, हमने उसे बेचना चाहा या हमने उसकी मार्केट वैल्यू निकाली तो वो कितनी निकली? वो निकली केवल चालीस हजार। यानी कि मैं अपने एसेट्स को क्या मान के चल रहा था? ओवर मान के चल रहा था। अब उनकी वैल्यू क्या हो गई? कम हो गई। तो ओवर वैल्यू एसेट्स से क्या हुआ? मुझे नुकसान हुआ, मेरे एसेट्स की वैल्यू अब कम हो रही है। और नुकसान में कहाँ आता है? डेबिट में आता है। तो हम लिखेंगे to over valued assets, over valued assets हमारे जितने भी होंगे, चलिए मैं दोबारा लिख देता हूँ बेटा, ओवर वैल्यूड एसेट्स। तो राइटिंग का मेरा चलता रहता है बेटा, आप लोग समझ तो रहे हो ना, कोई इशू नहीं है ना। अब हम बात करते हैं लाइबिलिटीज की सर, तो लाइबिलिटीज में भी उल्टा होगा सर। अगर मैं बोलूंगा आपसे क्या अंडर वैल्यू लाइबिलिटीज, तो अंडर वैल्यू लाइबिलिटीज का मतलब क्या हो गया सर? अंडर वैल्यू लाइबिलिटीज का मतलब हो गया हमारा नुकसान। हम किसी लाइबिलिटी को कम मान के बैठे थे और वो लाइबिलिटी बढ़ गई, है ना। मैं एग्जांपल लेता हूँ आपको, आ, मैं लाइबिलिटी का एग्जांपल नहीं रहा, खर्चे का एग्जांपल लेता हूँ। भाई एक बर्थडे पार्टी है, मैंने एस्टिमेट कर रखा है कि मैं इतने दोस्तों को बुलाऊंगा, ये मेन्यू होगा, ये वेन्यू होगा और कम से कम बीस हज़ार खर्चा आ जाएगा। चलो अच्छा सा बर्थडे बना रहे हैं हम लोग, तो मैं अपने दिमाग में बीस हज़ार लेके चल रहा हूँ उसको, मगर जब बर्थडे हुआ बेटा तो खर्चा हो गया पच्चीस हज़ार रुपये का, मेरे सिर पे पाँच हज़ार का बोझ पड़ गया ना। तो ऐसी लाइबिलिटी के साथ है बेटा, लाइबिलिटी आप लोग कम मान के चल रहे थे, आपको लगा था हमें उस क्रेडिटर जो है ना मिस्टर भल्ला, उनको हमें दस हज़ार रुपये देने हैं, वो निकले कितने? पंद्रह हज़ार रुपये। तो लाइबिलिटी अगर अंडर वैल्यूड थी आपके पास, कम थी, तो अब उसको हमें ज़्यादा करना पड़ेगा, हमारा नुकसान होगा। इसलिए हम यहाँ लिखेंगे टू अंडर वैल्यूड लाइबिलिटीज, ये हमेशा कहाँ आएगी? डेबिट में आएगी, हमारा नुकसान है। और लास्ट में सर ओवर वैल्यूड, ओवर वैल्यूड का मतलब ऐसी लाइबिलिटी जिसकी वैल्यू हमने ज़्यादा मान रखी थी। हमें लगा था कि हमें अपने क्रेडिटर्स को पचास हज़ार रुपये देने हैं और जब देने की बारी आई तो मालूम पड़ा था उनको तो हमें केवल चालीस देने थे। यानी मैंने अपनी लाइबिलिटीज को ओवर मान रखा था और जब देने की बारी आई या जब उसका रिवैल्यूआइज किया मैंने तो वो वैल्यू कम निकली, और कम निकली इसका मतलब मेरा फायदा हो गया। इसलिए ध्यान रखना ओवर वैल्यूड ओवर वैल्यूड लाइबिलिटीज को हम फायदा मानते हैं। इससे ज़्यादा वो आपको परेशान नहीं करेगा। मैंने आपको तैयार कर दिया बेटा, ये टर्म्स आपके सामने वो यूज करेगा। कॉन्सेप्ट समझ आया रिवैल्यूएशन का? सर एडमिशन के समय हम अपने एसेट्स की मार्केट वैल्यू निकालते हैं, उस समय हमें जो भी गेन या जो भी लॉस होता है उस गेन और उस लॉस के लिए हम एक अकाउंट बनाते हैं रिवैल्यूएशन, लॉसेस को डेबिट में और फायदों को क्रेडिट में। अब अकाउंट बनाने के बाद देखो या तो हमें फायदा होगा या नुकसान होगा, डेफिनेटली बात है। तो फायदा कैसे होगा सर? ये लॉस साइड है, सॉरी इनकम, इनकम साइड है, सॉरी। जब इनकम ज्यादा होंगी, सपोज करो हमारा पूरा टोटल आ रहा है सौ, इनकम हमारी सौ है, फायदा हमें मतलब सौ हुआ, इनकम का मतलब प्रॉफिट सौ हुआ है, और लॉस हुआ है हमें अस्सी मान लेते हैं। तो जब हमारा प्रॉफिट ज़्यादा है यानी गेन ज़्यादा है और लॉस कम है तो हमें प्रॉफिट होगा या गेन होगा। तो इस तरफ लिखते हैं हम लोग टू प्रॉफिट या gain transfer to capital account. और किस किन के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं सर? ओल्ड partner से कैपिटल में, नए से तो मतलब ही नहीं है, तो ओल्ड partner से कैपिटल में इनको ओल्ड रेशियो में ट्रांसफर करते हैं। मैं रिपीट कर रहा हूं, ओल्ड पार्टनर्स को ओल्ड रेशियो में। सेम उल्टा भी हो सकता है सर, हमें लॉस हो गया हंड्रेड का और सर गेन हुआ नाइन्टी का, तो आपने कहा भाई नुकसान ज़्यादा हुआ है फायदा कम हुआ है, तो दस रुपये का क्या हो गया, लॉस हो गया इस केस में। तो जब हमारी डेबिट साइड ज़्यादा है यानी लॉस ज़्यादा है और क्रेडिट कम है, तो हम लिखेंगे by loss transfer to capital account, और पुराने partner जो भी हैं उनको पुराने रेशियो में बांट देंगे। I hope आपको समझ आया होगा। जैसे ये दोनों चीज़ें आई हैं ना, तो एक जनरल एंट्री भी बढ़ गई है। वो जनरल एंट्री किसकी बढ़ गई है सर? प्रॉफिट और लॉस को बांटने की। तो मैं रफ कर देता हूँ बेटा, ये तो आपको समझ आ ही गया है। तो देखो अगर हमें प्रॉफिट होगा तो एंट्री होगी revaluation account debit to old partners capital account. देखो बहुत सारे तरीके होते हैं बात को समझने के। एक तरीका तो ये देखो, ये डेबिट साइड में आ रहा है प्रॉफिट, तो रीवैल्यूएशन डेबिट होगा। एक तरीका मैं आपको कितनी बार बता चुका हूं कि जब भी पार्टनर्स को कुछ दिया जाएगा तो उनका कैपिटल इंक्रीज होगा, और कैपिटल इंक्रीज होगा तो डेफिनेटली उनका कैपिटल अकाउंट क्रेडिट होगा। तो यहाँ पे प्रॉफिट हो गया, कैपिटल बढ़ रहा है इसलिए वो क्रेडिट हुआ है। Being revaluation profit transfer to partners capital account, कौन से रेशियो में? ओल्ड रेशियो में, ओल्ड पार्टनर्स को। लॉस की बात करूंगा तो लॉस के केस में partner से लॉस हो गया तो partner का कैपिटल अकाउंट कम होगा, और जब वो कम होता है तो डेबिट में आता है। तो लॉस के केस में एंट्री होगी old partners capital account debit to Revaluation account, to revaluation account. और जो भी लॉस होगा वो हम ओल्ड पार्टनर्स को ओल्ड रेशो में क्या कर देंगे, उनसे राइट ऑफ कर लेंगे। तो ये हमारा रीवैल्यूएशन का कॉन्सेप्ट था। एक बात मैं आपको जरूर बताना चाहूँगा बेटा, दो ऐसे वर्ड हैं जो बच्चों को बहुत परेशान करते हैं बेटा। उन दोनों वर्ड्स को मैं बताऊंगा, उनकी पहचान क्या है, और आपको, क्योंकि मैं चाहता हूं कि जो भी बच्चा पढ़ रहा है, ये वीडियो देख रहा है बेटा, उसको उस बात पे आगे प्रॉब्लम कभी ना आए, तभी मैं मानूंगा कि मैंने आपको कुछ सिखाया। ठीक, वो दो वर्ड कौन से हैं, आइए फटाफट से देखते हैं। वो दो वर्ड हैं जिसमें से पहला वर्ड जो है वो है या तो एट या टी ओ टू। या मैं दोबारा लिख देता हूं, एट या टू। ठीक, आपको एट या टू वर्ड जब दिया होगा तो इसका मतलब क्या है, जैसे कि आपको लिखा होगा assets valued to, assets valued at. तो जब भी आपको टू या एट दे रखा है, इसका मतलब आपको मार्केट वैल्यू दे रखी है, मार्केट वैल्यू दे रखी है, आपको ये नहीं दे रखा कि प्रॉफिट है कि लॉस है। फॉर एग्जाम्पल मैंने क्या सपोज कीजिए हमारे पास स्टॉक है, स्टॉक की वैल्यू एक लाख है और नीचे बोल रखा है स्टॉक वैल्यूड एट या टू वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, यानी कि एट का मतलब आपको मार्केट वैल्यू बता रखी है कि अब इसकी मार्केट वैल्यू कितनी है, एक लाख बीस हजार। तो क्या मुझे एक लाख बीस का फायदा हुआ है? नहीं, हमें फायदा कितना हुआ है, बीस हजार का। तो हमेशा ध्यान रखना बेटा, जब भी एट और टू दे रखा है तो आप हमेशा डिफरेंस निकालेंगे, हमेशा डिफरेंस निकालेंगे प्रॉफिट और लॉस को निकालने के लिए। यानी एट का मतलब आपको आज की वैल्यू दे रखी है तो आपको निकालना पड़ेगा प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ। वहीं पर दूसरा वर्ड है बाय। बाय का मतलब है डायरेक्ट, हमें डिफरेंस दे रखा है, डायरेक्ट डिफरेंस दे रखा है, आपसे मेहनत नहीं करवा रहा। वो सिंपल कह रहा है स्टॉक इंक्रीज बाय ट्वेंटी थाउजेंड। इस केस में वो क्या बोलेगा फिर, ये नहीं बोलेगा, वो बोलेगा स्टॉक इंक्रीज बाय ट्वेंटी थाउजेंड। तो बाय का मतलब है डायरेक्ट डिफरेंस, उसने हमें बता दिया है। और एक और अच्छी बात होती है, बाय आपको डायरेक्शन भी बताता है, इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज, वो बताएगा इंक्रीज बाय या डिक्रीज बाय, आपको डायरेक्ट उठा के लिख देना है। तो बाय जब भी मिलेगा कुछ नहीं करना, जो बाय के सामने वैल्यू है वही हमारा गेन या लॉस है। लेकिन जब आपको एट या टू दे रखा है उस केस में सर हमको क्या करना है, हमको डिफरेंस निकालना है, क्योंकि हमें वो मार्केट वैल्यू दे रखी है कि अब इतनी हो गई है, तो आपको कंपेयर करना है, अब इतनी हो गई है तो पहले कितनी थी, जो भी चेंज है वो आपको खुद निकालना है।
चलिए क्वेश्चन देखते हैं और ये मैंने यहाँ आपके लिए सॉल्व भी कर रखा है। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आप उसे ध्यान से देखिए, एक स्क्रीनशॉट लीजिए इसका बेटा, क्वेश्चन को ध्यान से रीड करिए क्या बोल रहा है। मैं आपके लिए क्वेश्चन पढ़ूंगा बेटा। क्वेश्चन कह रहा है कि स्वदेश और स्वराज पार्टनर्स हैं जो अपने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो को इक्वल बांट रहे हैं। हमें एक बैलेंस शीट दे रखी है और संभव नाम का एक नया partner है वो फर्म के अंदर आ रहा है बेटा। संभव अपने साथ प्रॉफिट लेकर आ रहा है, कैपिटल लेकर, मतलब कैपिटल लेकर आ रहा है, अपनी गुडविल लेकर आ रहा है। ये सारी बातें मैंने आपको बताई थी क्या मतलब होता है इसका, जब मैंने आपको गुडविल वाला कॉन्सेप्ट बताया था। फिर इसने बताया गुडविल जो है वो बाकी पार्टनर्स ने विड्रॉ कर ली है, ये कॉन्सेप्ट भी मैंने आपको समझाया था अपनी पुरानी वीडियोस में बेटा। फिर आई रीवैल्यूएशन की बात, क्योंकि हम यहाँ पे केवल रीवैल्यूएशन देख रहे हैं, इसलिए मैं रीवैल्यूएशन के कुछ कंटेंट बताए हैं बेटा, ये मैं आपको बारी बारी पढ़ के सॉल्व कराऊंगा। Point number three, four, five, six, seven, eight, nine, ये सारे रीवैल्यूएशन संबंधित हैं। लास्ट में कह रहा pass the journal entries and prepare revaluation account. बेटा एंट्रीज पूछ रहा है, लेकिन एंट्रीज में यहाँ पे केवल आपको रीवैल्यूएशन की बताऊंगा बेटा। वैसे तो एंट्रीज हमारी गुडविल की भी बनती है, तो मैं आपको रीवैल्यूएशन की एंट्री बताऊंगा। चलिए, मैंने आपको एक बात बताई थी बेटा कि अच्छी बात क्या होती है कि जब भी रीवैल्यूएशन आता है आपको एंट्रीज करनी होती है, तो आपको एंट्रीज इंडिविजुअल करनी हो, ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है। जैसे कि हम जानते हैं कि जब भी रीवैल्यूएशन में प्रॉफिट होता है, रीवैल्यूएशन क्रेडिट में आता है। हर क्वेश्चन में तीन बार या तीन केसेस के अंदर हमारी वैल्यू बढ़ रही है, यानी हमें फायदा हो रहा है, तो हम उसे कंबाइंड भी कर सकते हैं। तो देखो मैं हमेशा बोलता हूँ रीवैल्यूएशन के एंट्रीज को तीन पार्ट में डिवाइड करो, पहला नुकसान, फायदा और लास्ट में हमें प्रॉफिट हुआ के लॉस हुआ। मैंने देखो ये कर रखा है Revaluation Account डेबिट, यानी जब भी मेरे इस पूरे क्वेश्चन में मुझे कोई लॉस होगा, चाहे वो एसेट्स का कम होना हो या लाइबिलिटी का बढ़ना हो, उसको मैं यहाँ लिखूंगा। आप भी ऐसा कर सकते हैं बेटा। ये मैंने एक तीन अलग अलग लिख दिए, आप एग्जाम में भी कर सकते हैं कि पहले लॉस लॉस कर लिया, फिर प्रॉफिट प्रॉफिट कर लिया। जब भी मुझे प्रॉफिट होगा यानी कि मेरे एसेट्स बढ़ेंगे या मेरी लाइबिलिटी कम होगी तो मैं यहाँ पे करूंगा, और लास्ट में जो भी मुझे प्रॉफिट लॉस होगा उसकी मैं तीसरी एंट्री करूंगा। तो तीन ही एंट्री बनती है। अगर मैं रीवैल्यूएशन की केवल बात करूं इस क्वेश्चन के अंदर, तो पॉइंट नंबर थर्ड में इसने हमको बताया कि provision for doubtful debts should be brought up to five percent on debtors. बहुत ही प्यारा पॉइंट है बेटा। इसने हमसे कहा भी देखो हमारे जो डेटर्स है ना, आप सब जानते हो डेटर्स पे हम बचने के लिए, फ्यूचर में जो बैड डेब्ट्स है उनसे बचने के लिए हम प्रोविजन बनाते हैं। तो इसने हमसे कहा कि डेटर्स पे पाँच परसेंट का आप प्रोविजन बनाओ, तो हमारा नुकसान है। तो आपने कहा डेटर्स है कितने के, डेटर्स दो हज़ार के, बीस हज़ार के क्वेश्चन में आपने देखा, तो बीस हज़ार का अगर आप पाँच परसेंट देखते हैं तो वो होता है वन थाउजेंड, यानी हमें एक हज़ार के क्या बनाने हैं, प्रोविजन बनाना है, और प्रोविजन बनाना हमारा नुकसान है। लेकिन सर उस एक हज़ार में से अगर क्वेश्चन में हम ध्यान से देखें तो पाँच सौ रुपये ऑलरेडी पहले ही बने हुए हैं बेटा, पाँच सौ रुपये हमारे पास पहले ही हैं। इसका मतलब हमें नुकसान केवल पाँच सौ का हुआ है। नुकसान होगा तो इसका मतलब क्या होगा, Revaluation Account डेबिट होगा to provision for doubtful debt पाँच सौ रुपये।
नेक्स्ट पॉइंट इसने हमको बताया कि मशीनरी की वैल्यू कम हो गई है, बाय दिया, मैंने अभी क्या बताया था, बाय का मतलब डायरेक्ट लिख दो, तो रिड्यूस हो गई है, नुकसान हो गया, तो फिर मैं मशीनरी को डेबिट लिखूंगा। किस, कितना नुकसान हुआ है सर, 2000 का नुकसान हुआ है। और फर्नीचर का भी रिड्यूस हो गया है, फर्नीचर की वैल्यू में भी डेप लगा है, और वो लगा है 12.5% का, तो 10,000 का 12.5 यानी कितना, 12,500। इसको भी क्रेडिट साइड में लिख रहा हूँ बिकॉज हमारा नुकसान है, रिवैल्यूएशन डेबिट होगा। स्टॉक की वैल्यू उसने बताया एट 23,000, एट का मतलब हमें मार्केट वैल्यू दे रखी है। हमने क्वेश्चन के अंदर देखा तो हमारा स्टॉक जो था हमारे पास पहले 20,000 था, अब 23 हो गया, यानी स्टॉक बढ़ गया है, बढ़ गया तो फायदा हो गया, तो इस वाली एंट्री में होगा। देखो स्टॉक कितने से बढ़ा, 3,000 से बढ़ा, डिफरेंस निकाला। फिर इसने हमसे कहा कि land and building appreciated by, by का मतलब डायरेक्ट कि लैंड एंड बिल्डिंग 20% से बढ़ गई है, फायदा हो गया है। फिर मैंने लिखा लैंड एंड बिल्डिंग, अंदर हमें लैंड बिल्डिंग दे रखी थी 73,500, सर वो 20% से बढ़ गई तो हमने 20% से उसका निकाल के इंक्रीज कर दिया। इसने कहा investment of 2000 which do not did not appear in the book should be recorded. हमें एक इन्वेस्टमेंट दे रखे थे तो बुक्स में थे ही नहीं, यानी कि अनरिकॉर्डेड एसेट्स। फायदा मैंने बताया था कोई एसेट रिकॉर्ड नहीं है, अब हमारे सामने आ गए तो फायदा हो गया, फायदा हो गया तो इस वाली एंट्री में करेंगे बिकॉज रिवैल्यूएशन क्रेडिट होता है, तो हमने कहा इन्वेस्टमेंट 2000 से हमें फायदा हो गया, वो हमारे अनरिकॉर्डेड थे। नेक्स्ट पॉइंट में हमसे बोला इसने out of the amount of insurance premium which was debited to profit और लॉस अकाउंट 5000 be carry forward as unexpired insurance. देखो ये पॉइंट बहुत प्यारा है, बार बार आएगा। मैं आपको एक सिंपल सा गुरु मंत्र दे रहा हूं कि जब भी कोई खर्चा अगले साल ट्रांसफर हो जाए या उसको प्रीपेड माना जाए या एक वर्ड आता है अनएक्सपायर्ड, तो अगर हम उसको अनएक्सपायर्ड इंश्योरेंस बोलेंगे इसका मतलब वो खर्चा हमने किया तो इस बार था, मगर उसको हम यूज अगली बार करेंगे तो वो हमारा क्या हो गया, प्रीपेड। और प्रीपेड एसेट्स होते हैं हमारे, प्रीपेड अगर बात करें तो हमारे एसेट्स होते हैं खर्चे, तो आप यहाँ पे लिखेंगे प्रीपेड इंश्योरेंस कितने का हमारा सर, 5000 का। तो जब भी कोई खर्चा कैरी फॉरवर्ड बढ़ा जाए, अनएक्सपायर्ड आ जाए, प्रीपेड आ जाए, यानी वो हमारे एसेट से हमारा फायदा हो रहा है, हमने यहाँ लिख दिया। लास्ट में किसने कहा bill for 5000 for electricity expenses was not accounted, यानी ऐसी खर्चा जिसको हमने लिखा ही नहीं था, नॉट अकाउंटेड का मतलब लिखा ही नहीं था। अब लिखा नहीं था तो भैया लिखना पड़ेगा, अनरिकॉर्डेड है, नुकसान हो गया तो हमने नुकसान पर दिखाया आपको old electricity outstanding sorry electricity expenses 5000। ये हो गई journal entries. अब हमें देखना है प्रॉफिट है कि लॉस है, तो सर देखो क्रेडिट का मतलब होता है प्रॉफिट, तो हमें रीवैल्यूएशन पे 24,700 का तो गेन हुआ और नुकसान कितना हुआ सर, नुकसान हुआ सर 8750 का। इसको सॉल्व कर लो सर, 15,950 का हमें क्या हुआ सर, हमें गेन हुआ है ना, ये हमारा फायदा, ये नुकसान। तो सर इतना जब गेन हुआ तो पार्टनर्स को बांट देंगे, और मैंने बताया था गेन पार्टनर्स को मिलता है तो क्रेडिट में जाता है। आपने एंट्री करी revaluation account debit to partners capital account, और इनका जो भी रेशियो क्वेश्चन में दे रखा है उस इक्वली बता रखा है, इसको इक्वल इक्वल दोनों partner बांट लेंगे।
वैसे एग्जाम में देखो आपसे पूछता है कि एंट्री पास करना है तो हमारा क्वेश्चन खत्म हो गया। अगर वो आपसे कहता है नहीं रीवैल्यूएशन भी बनाना है तो आपको एक Revaluation Account बना देते हैं। आपको पता ही है कैसे बनाना है Revaluation Account. चलिए रफली फटाफट बनाते हैं। देखो पूरा ही कॉपी कर देते हैं डेबिट में। क्या कॉपी करना है डेबिट में हमको? तो डेबिट में करना है to provision for D D doubtful debts कितने थे सर? 500। और कौन सा नुकसान हुआ था सर? मशीनरी का नुकसान हुआ था, कितनी कम हो गई थी सर? 2000। इसके अलावा और क्या हुआ था सर? फर्नीचर की वैल्यू भी हमारी कितनी कम हो गई थी सर? 1250। और हमारे पास एक नई लाइबिलिटी आ गई थी आउटस्टैंडिंग इलेक्ट्रिसिटी बिल के नाम से, कितनी आ गई थी सर? 5000 की। हमें फ़ायदा कौन कौन से हुए थे सर? सर हमें जो प्रॉफिट हुए थे वो कौन कौन से थे सर? सबसे पहले तो हमें स्टॉक बढ़ गया था सर। स्टॉक कितने से सर? 3000 से। और सर, सर हमारी लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू बढ़ गई थी, लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू बढ़ गई थी, कितनी बढ़ गई थी सर? 14,700। सर हमारे इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ गई थी, कितनी बढ़ गई थी सर? 2000। और वहीं पे प्रीपेड इंश्योरेंस, प्रीपेड इंश्योरेंस कितने सर? सर 5000। सिंपल, बिल्कुल ऐसे कैसे कॉपी कर दिया। अब हमें कितना प्रॉफिट हुआ था सर? प्रॉफिट हुआ था 15950। तो आपने कहा सर हमारा प्रॉफिट हुआ 15950 और आपने लिखा to profit transfer to capital account. हमने प्रॉफिट को दोनों पार्टनर्स में, हमारे कौन कौन से पार्टनर्स थे? तो हमारे पार्टनर्स का नाम थे सर स्वदेश और स्वराज, स्वदेश और स्वराज। हमने इस प्रॉफिट को बांट दिया। कितना शेयर आया था इनका? 7975 और 7975। तो इस तरह से हम बनाते हैं Revaluation Account. मैं आगे समय समय पे बेटा Revaluation Account में जो भी और नए नए कंटेंट आएंगे या कुछ ऐसे पॉइंट्स आएंगे जो डिफिकल्ट होते हैं बताता रहूँगा आपको। आज की वीडियो का मेरा उद्देश्य केवल ये था कि आप Revaluation Account का कॉन्सेप्ट समझें, इसकी एंट्री समझें और कैसे अकाउंट बनता है वो समझें। मैंने एग्जाम्पल से आपको बताया भी है बेटा, ठीक है। मैं मिलूंगा आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो पे अपने यूट्यूब चैनल Accounting Safari पे। जब तक के लिए इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Subscribe कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है बेटा, ठीक है। मैं मिलूंगा आपसे बहुत जल्दी, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।